भारत में जो mutual fund का जो industry शुरू हुआ था उसके शुरुवात में हमारा काफी योगदान रहा 24 को लेकर आपने किताब तो लेकिए 24 को लेकर prediction क्या है आपको क्या लग रहा है मतलब कॉंग्रेस की स्थेदी को लेकर इंडिया की स्थेदी को लेकर एंडिय की स्थेदी को लेकर बीजेपी की स्थेदी को लेकर मैं समझता हूँ कि Congress Party वापस आईगी वोदी जी कहते हैं तो मेरा तो हैट्रिक हो गया है अब आपका हैट्रिक हो गया तो आपको चुनाओ अभियान भी नहीं करना चाहिए तब आप कहें यहां से वहां जा रहा है प्रचार करने के लिए Share Market में यह prosperity दिख रही है किस तरह के समाज को देखकर Market react कर रहा है और किस तरह की politics को देखकर किस उमीद में Share Market इतना चड़ा रहा है Stock Market को आगे पढ़ने से नफा बहुत कम लोगों को हो रहा है बहुत कम लोगों को जिसे कहते हैं कि आप जमीन पर उतरिये, लोगों के साथ जुड़िये वो सब तो राहूल गांदी के एक्शन में दिख रहा है तो राहूल गांदी का मैसेज क्यों नहीं पहुच रहा है लोगों तक राहूल जी भाशन, बोलते हैं बहुत सही चीज है लेकर मुझे लगता है कि कभी-कभी उनको जो भाशन देते हैं तो थोड़ा एक उसमें जो कहते हैं कि थोड़ा इस फाइन पॉइंट्स को ट्यूनिंग एदी सही कर ले तो वो मीलो दूड जाएगा पार्टी में अपना भविश्य किस परकार से देखते हैं कॉंग्रेस पार्टी में क्या आपको लगता है कि अदानी अंबानी को मोधी सरकार जादा फेवर कर रही है जाए अदानी अंबानीों को सरकार बदलेगी वो वहां भी पहुंच जाएंगे राहुल गांधी को अमेठी से और प्रीयंका गांधी को राई बरेली से चुनाव लड़ना चाहिए आपके हिसाब से बिलकुल, मैं समझता हूँ कि मैं राई बरेली अमेठी दोनों गया हूँ काफी बार आप चुनाव हार गें पिछली बार हार जीत होता रहता है आप हमें बताएं कि बीते दस सालों में जो प्रधान मंतरी नरिंद मूधी का जो टेनियोर राय है आज हमें वाटसाप का कॉल करना पड़ेगा आज हम सिगनल में कॉल कर रहे हैं ताकि वो इंक्रिप्टिड है या फेस्टाइम आडियो में हम बात कर रहे हैं यह तो बताता है कि यह तो बहुत ही नकरात्य भंकल है आपके विछारों से कि राहूल गांदी के रण्नीतिकार है जैराम रमे से ईनल डॉबी है वह साहध सही लेया है और उनकी दरब से दी जाने वाली वाली सलहय ऐसी नहीं जो ग्राउंड तक राहूल गांदी को आम आदमी के दिल तक कनेक्ट कर दे जैसा कि मोधी जी कर पाते हैं। ऐसा बात नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी ने धेर राजयों में सफलता नहीं पाई। मंदिर में जीता, करनाटका में जीता और तेलेगाना में जीता है परन्तु इस बात को में सफिकार करूंगा। एक मंदिर में इतनी ताकत है कि वो देश के अर्थ व्यवस्था को बजल सके। साउथ में या वेस्ट में या नॉर्थ में जहां भी टेंपल्स हैं लोग जाते हैं देखने के लिए लोग फोटोज लेते हैं और मैं समझता हूं कि बिल्कुल पस्विक है उसमें कोई गलत बात में और टूरिजम को बूस्ट आना चाहिए, I think it's a good thing. मैं बिहार का हूं, मेरी बीबी गुजराती है, मेरे बच्चे फ्रेंच बहुत अच्छा बोलता है, और मेरे घर में एक जो आदमी काम करता है उत्तर पुदेश का है, एक कोई महराश्टा का है, हमारे कंपनी में कुछ लोग मुसल्वान हैं, कुछ लोग सीख हैं, हर तरह क लोग हैं, तो मैं समझता हूं कि यदि आप देखिएगा, तो यही हमारी कहानी है, यही हमारा अफसाना है तीन अतिती हैं, वो हैं संजय जहा, संजय जहा को हम जानते हैं, कि वो फॉर्मर कॉंग्रे स्पोक्सपर्सन है और ऑथर है, ऑथर के हिसाब में अगर मैं बात करूं तो अभी संजय जी की किताब आई है, 2024, इंडिया in free fall, अब इस किताब को पढ़ना जरूरी हो जाता है, और जरूर पढ़ा जाएगा, इसको Harper Collins ने चापा है, और इसमें 10 साल, बीते 10 साल के बारे में काफी कुछ लिखा हुआ है, इस पर भी बात करेंगे, संजय जहा को लिकर मैंने एक शब्द का इस्तमाल भी किया कि फॉर्मर कॉंग्रेस स्पोक्सपर्सन, उस पर भी बात करे और संजय जी हमारी एक रवायत है, हम कोशिश करते हैं कि एक व्यक्ति को जानने के लिए पैचानने के लिए उसकी जर्नी से हम पूछें, उससे स्टार्ट करें, तो आप अपने बारे में हमें बताएं जरूर, देखें संजय में तो मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि मैं एक एकनॉमिक्स का ग्रैजवेट हूँ, मैं बिहार का रहने वाला हूँ, लेकिन मैं जब मैं छोटा था उसमें मेरे पिताजी एक प्रोफेसर थैं, तो मेरा सच कहीं तो मेरा स्कूलिंग पूरा पूना में हुआ है, आज को उसको लोग पूने बोलते हैं, और उसके बाद मैं मैंने MBA किया, XLR जमशेदपूर से, उसके बाद कुछ विदेशी बैंकों में मैंने काम किया, ANZ ग्रिंडलेस बैंक, Bank of America, और investment banking में भी मैंने काम किया हुआ है, भारत में जब mutual fund का जो industry शुरू हुआ था, उसके शुरूआत में हमारा काफी योगदान रहा, तो उसमें हमने private sector mutual fund industry को शुरूआत करने में हमारा भी कुछ उसमें भूमिका था, और उसके बाद जब internet की भूम आई, तो मैं जैसे आप सब लोग भारत में cricket के बहुत बड़े शुकीन है, मैं cricket का cricket next एक portal मैंने शुरू किया, जो अब मुकेश अबानी जी के टीवी 18 ग्रूप ने उसे ख एक तरीके से डेल कार्डिगी ट्रेनिंग जो एक विदेशी ट्रेनिंग कंपनी है, उसमें भी हमारा एक joint venture है, और राजरिती में नहीं जानता कितने लोग पीएजडी के हुए हैं, लेकर हम पीएजडी भी किये हुए हैं, जरा वह भी जरा याद कीजिएगा, और 2004 में किसे शुरू हुआ, वो कैसे हुआ वो शायद बात में उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन जो इंडिया शाइनिंग कैंपेंग जो एक समय लोग कहते थे कि वाचपी जी के सरकार ज़रूर जीतेगी, उसके पहले मैं कॉंग्रिस पार्टी के लिए काम करना शुरू किया, और अचानक एक तरीके से कॉंग्रिस पार्टी जीत गई, यूपी ए जीत गई, और अंत में 2013 तक मैं एक तरीके से बैकेंड में काम कर रहा था कॉंग्रिस पार्टी के लिए, किसी को मालूम नहीं था क्योंकि मैं कॉपरेट सेक्टर का आदमी हूँ, तो मुझे लगा कि द आपके आपके लिए हानी कारक भी हो सकता है, जो आज के हालात में अब शायद सचाई भी हो, लेकिन इसलिए मैं लो प्रोफाइल रखा, लेकिन 2013 में जब अन्नाहजारे और अर्विंद केजरिवाल का जो पूरा विरोध लोगपाल को लेके हो रहा था, तो यूपी ए काफ पार्टी के लिए लड़ी है, और तो ये बहुत बड़ा एक निर्ने मुझे इस पर करना था कि क्या मैं राजनीते में आओ या ना आओ, क्योंकि एक बार आप प्रवक्ता बन जाते हैं तो दुनिया आपको पहचान जाती है, और एक बार आप जिम्मेदारी का एक ये काम ह लोग समझते हैं कि प्रवक्ता होना बहुत ग्लैमरस काम है कि आपको लोग टीवी पे देखते हैं, यू फील कि मैं काफी लोग प्री हो चुका हूँ, लेकिन उसमें बहुत मेहनत करना पड़ता है, और ये मैं समझता हूँ कि कठिन काम है क्योंकि धे सारे प्रशना आते ह हैं और यदि आप हार रहे हैं तो मुश्किलात और भी बढ़ते ही हैं, लेकिन मैंने वो जिम्यदारी उठाए 2013 में उसके बाद तो आप लोग सब जानते हैं कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और मैंने जो किताब लिखा है उसके बारे में तो आपका मैं प्रशन का इंतजा हुआ है, आपने एक किताब लिखी है, दोजार चौबीस, इंडिया इंड फ्री फॉल, और खास तोर पर इसमें जो जिकर है, अगर आप हमें बताएं कि बीते दस सालों में जो प्रधान मंतरी नरिंद मोदी का जो टेनियोर राय उसको लेकर है, उसमें एक एनलिसिस है, य कोई अगले बार कोई और जीताएगा, यह तो एक तरीके से एक सिलसिला है, कभी भाजपा जीतेगी, कभी कॉंग्रिस जीतेगी, कोई दूसरा मन जीतेगा, वो ठीक है, परंतु देश में मैं समझता हूँ कि जो लोकतंतर है, जो सविधान है, उसका पालन करना सब की जिम् पंडित नहरू, सदार पटेल, नेता जी, सुभास चंदर बोस्क, यह लोग हमारे लिए आजादी में के संग्राम में सब लोगों ने कितनी मेहनत की, उसके बाद भारत आजाद हुआ, क्या वो सपनों को हम सहकार कर रहे हैं आज, या क्या हम एक तरीके से जो भारत को जो ह होना चाहिए, क्या हम उस रास्ते पे जा रहे हैं, या हम अपने, खुद अपने ही पैर परम कुलहारी मार रहे हैं, क्योंकि देखिए, मैं समझता हूँ कि यह देश जो है, इसके बारे में, दुनिया भर में, जो हमारे बारे में, जो लोगों को एक तरीके से लगता है कि भारत क्यों इतना खूबसूरत देश है क्योंकि हमारे अंदर एक डाइवरसिटी है आप चले जाएए करनाटा का आप चले जाएए तामिल नाट तो वहाँ पर आपको एक दूसरा एक संस्कृति यार संस्कार दिखेगा आप बेंगौल जाएए आसाम जाएए आप कश्मीर जाए अब गुजराज जाए महराश्टा जाए हर जगह खाने का बोलने का भाषा हर चीज अलग अलग है और यह अलग अलग होना ही भारत को एक महान देश बनाता है बहुत लोग कहते हैं कि भारत इस लाइक यॉरोप यॉरोप में 28-29 देश है हमारी हैं उतने राज हैं औ और आप कहीं भी चले जाए मैं बिहार का हूँ मेरी बीवी गुजराती है मेरे बचे फ्रेंच बहुत अच्छा बोलता है और मेरे घर में एक जो आदमी काम करता है उत्तर प्रदेश का है एक कोई महराश्टा का है हमारे कंपनी में कुछ लोग मुसल्मान हैं कुछ लोग स आप वो पिक्चर देखिए है उसमें एक बहुती अजीब साइक सीन है जहां पर अमर अक्बर अंथनी अपनी मां को बिना जाने वे क्यों मां है वो तो मनमों देशाय का पिक्चर हो तो महां तो कुछ भी होता है वह उनको खून खून दे रहा है मैं समझता हो कि आज मान ल कि कमांडो आये थे बंबई में तो क्या हमने पूछा बंबई में कि आपका धर्म क्या है आप बिहार के हैं या उत्तरप्रदेश के हैं या महरास्टा के हैं या करनाटा के हैं आज किसी को इदी अस्पताल में खून चाहिए तो क्या आप पूछते हैं कि हमारी मा को या हमा भाशन देना हर राजनेता भाशन देने में नमबर वन होता है लेकिन भाशन से राशन नहीं मिलता है लोगों को भाशन से मैं समझता हूँ कि लोग गुमरा हो जाते हैं भाशन से लोग उतेजित हो जाते हैं भाशन से एक तरीके से लोगों का नजरिया बद्रा जाता है लेक तब भारत के युवाप पीडी को देखता हूँ, मेरा क्यों इतना रुची है कि मैं आपके सामने आज पेश हूँ, क्योंकि मेरे भी बच्चे काफी यंग हैं, और मैं चाहता हूँ कि वो एक तरीके से ऐसे भारत में रहें, जहां किसी को डर न हो, कि वो किसके बारे में क्या कह रहा है, आज यदि किसी को किसी नेता का निंदा करना हो, या किसी सरकार के बारे में आप किसी चीज़ से आप नाखुश हो या नाराज हो, तो आप खुले हाँ बोले, उसमें डर क्यों, यदि हम प्रजातनत रहें, तो प्रजातनत का मतलब क्या होता है, कि आजादी से ह हमें वाटसैप का कॉल करना पड़ेगा आज हम सिगनल में कॉल कर रहे हैं ताकि वह इंक्रिप्टिड है या फेस्टैम आडियो में हम बात कर रहे हैं यह तो बताता है कि यह तो बहुत ही नकरात्पंग महुल है तो मैं समझता हूं कि डर भै और जहां पर हमेशा लोगों को कि याद दिलाया जाता है कि आपका आप कहां से आते हैं आपका धर्म क्या है अपने बैक MP एिड में रिकर क्रकार क और यह और उसके बाद पिर सामने आकर कम किया तमाम आपने बात बता हैं लेकिन 24 को लेकर आपने किताब तो लेकिए 24 को लेकर prediction क्या है आपको क्या लग रहा है मतलब Congress की स्थिद्धी को लेकर India की स्थिद्धी को लेकर बीजेपी की स्थिद्धी को लेकर ये भी तो analysis क्या होगा आपने देखिए जहां तक आंकरों का सवाल है उसके बारे में तो हम भारत हर परजातंत्र में कोई कोई भी पूरा नुमान या भविशानी करना आसान नहीं है लेकिन में दो कुछ जो अभी अभी जो हमारे सामने जो कुछ एक तरीके से या जो घटने हुए हैं या जो हाथसे हुए उस पर जारा गौर किया जाए आज भारत भारत का उच्छतम नैलले ने कहा है कि इलेक्टोरल बॉंड्स और सविधानिक हैं मतलब गैर कानूनी है तो प्रश्ट नहीं उड़ता है कि आप भी हम लोग भ्रस्टाचार काफी बात करते हैं माते हैं दोहाजार चौदन में कुछ घोटाले हुए हैं तो घोटाला हम सब समझते हैं कि एक बहुत ही एहम मुद्धा होना चाहिए यहां कोई विरोधी दल ने नहीं कहा यह सुप्रीम कोट ने कहा है कि जिस तरीके से जहां कोई पारदरशिता नहीं वहाँ पर पैसे लिए गए हैं जिसमें बड़े कि आपको बहुत चिंता होनी चाहिए इसका मतलब मैं तो यह भी कहने के लिए तैयार हूँ कि 2018 का जो चुना हुआ था 2019 का जो चुना हुआ था और उसके बाद जितने राज्य के चुना हुए और थाइस जो चुना हुए उस बीच में वह सब गैर कानूनी है क्योंकि उसमें तो प्रिटेंटेड मनी का इस्तेमाल हुआ है आप समझें नहीं मैं क्या बोलना हूँ आज जब सुटेट बैंक लिच्टे को उसके बारे में बताना है को कि यह पैसे कहा से तो यह पर सब्रेंच कहती है लेकिन आज भारत का हर बैंक जो है उसके पास सबसे अच्छी टेकनोलिजी है आप क्या कोई विश्वास करता है सच मुझ की सिर्फ 20,000 एंट्रीज जिसके बारे में आप कोई पास रेकॉर्ड होना चाहिए 2018 के बाद हर रोज का रेक रेकॉर्ड स्टेट बैंक अफ इंडिया में कम सकम 40 लाग से ज़्यादा डेली ट्रांजक्शन होते हैं वहाँ पर बैंक कह रही है स्टेट बैंक अफ इंडिया दुनिया की सबसे बड़ी बैंक भारत के महान एकॉनमी और सबसे बड़ी प्रजातंत्र के सुप्रीम कोट को कह रही है हम आपको यह आंकड़े नहीं दे सकते मैं समझता हूँ कि ये प्रजातंत्र का मजाकी नहीं प्रजातंत्र को आप खतम कर रहे हैं किस बात का डर है इस इन इंपॉर्टेंट पॉइंट और मैं समझता हूँ कि इस चनाव में इसके बारे में यदि विपक्षी दल चर्चा न करे क्योंकि इसमें मालूम हो जाएगा जिस दिन इसका खुलासा हुआ आप सब लोगों को मालूम हो जाएगे कि किस ने सरकार को क्या दिया और यदि उस उद्योगपती को फैदे मिले मतब ये बरस्टा चार का सबसे बड़ा आपके सामने एक मिसाल है कोई डरा हुआ है इसलिए ये नाम आगे नहीं आ रहे है आपने अब तक जित्ती बाते कहीं हैं उसकी समरी ये निकलती है कि भारत में डर का महौल है और राहुल गांदी ने इसी डर के खिलाफ भारत जोड़ो यात्रा निकाली और उसमें उन्हें एक स्लोगन दिया था डरो मत तो क्या आपको लगता है कि राहुल गांदी या कॉंग्रेस पार्टी इस डर के महौल को खत्म कर सकते हैं जिस जितना डर का एक्स्प्लेनिशन आपने अभी दिया है मैं आपको पूरे जिम्मेदारी के साथ कहना चाहूंगा कॉंग्रेस पार्टी में खामिया हैं सबसे पहले मैं आपको यह बताऊंगा मैं सच से मैं भागने वाला नहीं हूँ कॉंग्रेस पार्टी में खामिया हैं इसलिए Congress Party विपक्षी दल है इसलिए जो पार्टी एक समय 400 सीट से ज्यादा थी आज 52 सीट पर है परंतु Congress Party ने इमर्जंसी भी लाया वो भी सही बात है और हारी मैं समस्ता हो क्यों Congress Party का में समर्थक हूं लेकिन Congress Party ने इमर्जंसी लाया और उसके बाद हारी वो सही नतीजा भारत के अवाम ने दिया लेकिन आज मैं यह कहना चाहूंगा कि आज जिस तरीके से Income Tax ED CBI का इस्तमाल किया जा रहा है राजनीतिक जो हमारे जो भी सरकार समस्ती के उनके राजनीतिक जो विपक्षी दल है या कोई उद्योग पती हो या आम आदमी हो या कोई पत्रकार हो आपके जैसा मैं समस्ता हूं कि Congress Party वापस आएगी और मैंने भी ये सला दिया हूं कि आप मैनिफेस्टों में भी लिखे है कि ये बिल्कुल बंद हो जाएगा जीरो कि कोई पत्रकार चाहे वो ऐसा कोई टीवी चैनल हो या कोई डिजिटल प्लैटफरम हो जो सरकार के विरुद हो जो आपके विरुद हो जिसका विचारधार आप से अलग हो सकता है या जो आपको पसंद नहीं करते हैं क्योंकि उनको लगता है कि आप में परिवारवाद है जो भी कारण हो फिर भी आप किसी के विरुद कानूनी कारवाई नहीं करेंगे गलत तरीके से किसी को डराने के कोशिश नहीं करेंगे किसी तरीके से किसी को धमकी न देंगे मेरा पूरा विश्वास है कि यदि कॉंग्रेस पार्टी वापस आई इंडिया अलाइंस हो तो जिस तरीके का ये नकारात्मक जो एक माहुल है डड़ का भै का जिसको मैं कहता हूँ कि एक काला बाधर के जैसा है मैं देखे सबसे खराब जिन्दगी वो होता है जहां पर आदमी रात को सोता है इस डर से कि यदि दर्वाजे पर किसी का किसी ने बेल रिंग किया या कोई ढख ढखा रहा है तो कहीं कोई मुझे को पकरने के लिए तो नहीं आ रहा है मैं समझता हूँ कि वो माहूल देश के लिए नहीं है इस देश को बरदाश्ट करना भी जरूरी नहीं है उस माहूल का लेकिन आपके प्रश्ण का जवाब मेरा यही होगा कि यदि राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी वापस आये सता में तो इसके विरुद और ये गैरिंटी करना कि कि किसी के विरुद प्रतिशोद या बदले की राजनीती नहीं होगी यह मैं आपको आशवाशन दिला सकता हूँ अगर समाज में इतना डर का महौल है तो फिर यह जो प्रॉस्परिटी है और जो शेयर मार्केट में यह प्रॉस्परिटी दिख रही है संसेक 75 के पार जानी की स्थिती में है निफ्टी 25,000 के आसपास चल रहा है तो यह किस तरह के समाज को देखकर मार्केट रियाट कर रहा है और किस तरह की पॉलिटिक्स को देखकर किस उमीद में शेयर मार्केट इतना चड़ा रहा है देखे बहुत ही बहुत इन प्रश्ण ही है स्टॉक मार्केट में कितने इंवेस्टर्स है हमारे देश में तीस लाख ज्यादा स्यादा त्रीन मिलिन होंगे सबसे बड़े इंवेस्टर्स उसमें बड़े बड़े इंवेस्टर्स फॉरिन इंस्टिशूशन इंवेस्टर्स हैं आप आंकरा देखें धानेज मोगें 2022 का जो सौ प्रतिश्ण है सिर्फ अधानी ग्रूप की रहने मोगें कानी इख्या है यह वहीर देश है इसी इन यह हुआ इतना आर्थिक यह समनता है यहां पर 56 प्रतिशन प्रतिशद लोगों को पांच किलो हम चावल और गेहूं उनको मुफ्त में देते हैं मतलब क्या कितनी गरीबी है हमारे देश में आप समझेए कि 5 साल तक हमने वादा किया है 56 प्रतिशत लोगों को मतलब you're talking of 800 million people 80 crore people इसका मतलब देश में कुछ लोगों के पास बहुत संपती है stock market में मैं आपको आप अपना हाथ उठाई यह दी आपको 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 दसलाग के इंवेस्मेंट से stock market आम आदमी का तो investment deposits में होता है आम आदमी तो एक्चुली उसके पास savings के लिए भी पैसे नहीं मन्रेगा के लिए वह लगे हुए है तो देखिए आप दी पूरा GDP ग्रोथ देखिएगा देश का तो GDP ग्रोथ पिछले दस साल में सिर्फ 5.9% है UPS से कम है तो stock market से क्या होता है कि लोगों को लगता है stock market boom कर रहा है और stock market अच्छा करें खराब बात नहीं है लेकिन stock market को आगे पढ़ने से नफा बहुत कम लोगों को हो रहा है बहुत कम लोगों को देखिए आपको में एक चीज बहुत लोग भूल गये हैं 2019 में भारत की वित्मंत्री देफिनेंस इंडिया गेव टैक्स ब्रेक टुदे कॉर्परेट सेक्टर में कॉर्परेट सेक्टर का आदमी हूं लेकि मैं आपको बताना चाहूंगा कि वो कितना एक तरीके से गलत निर्ने था निर्मला सीता रमन जी ने वन लाग 45,000 करोर का टैक्स रिलीव दिया कॉपरेट सेक्टर को कॉपरेट सेक्टर को खुश होगी कोई गलत बात नहीं है लेकिन उन्होंने कहा कि इसके कारण पुंजी बढ़ेगी और नौकरी आएंगे कुछ नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ लेकिन क्योंकि कंपनीज ने टैक्स बचाएं उनकी अर्णिंग्स बड़ी स्टॉक मार्केट अच्छा कर रहा है तो शायद इसकी वज़े यह भी है कि देश में एक इस्थायत्तों का महौल दिख रहा है सरकार के थर्ट टन से पहले की सलामी दी जा रही है मार्केट से यह तो हो सकता है जहां तक इन्वेस्टर का सवाल है उनको यह नहीं अच्छा लगता है कि कोई अंसर्टिंटी हो स्टॉक मार्केट में बहुत लोगों को एक तरीके से यह लगता है कि मोदी जी के सरकार उध्योग के लिए या बिजनस के लिए वैपार के लिए कारूबार के लिए वो सही कदम उठा रहे हैं तो उनको तो लगता है कि मोदी जी जीत गए तो उनके लिए तो पूरा चांदी ही चांदी है परंतु देखिए आप इस बात पर गौर कीजिए प्राइविट इंवेस्मेंट्स नहीं बढ़ रहे हैं दूसरी बात जो गरीब है जो गरीब है उसका हाल देखिए आप पिछले आप आज किसान क्यों रोड पर है किसान क्यों विरोध कर रहा है एक बहुत महत्रपून आंकरा है जिस पर लोग गौड नहीं करते पिछले 10 साल में जो हमारे जो फार्म लेबर जो हमारे गरामी छेत्र में जो काम करते हैं जहां पर लग करता लीजी तो वह बिलकुल बढ़ा ही नहीं है बिलकुल बढ़ा ही नहीं है डी मॉनिटाइज जिन या नोट बंदी के बाद छोटे बिजनेस चोटे कारुबार बिलकुल नश्ट हो चुके हैं तो मैं समझता हूं कि देश जो है अभी एक तरीके से कुछ लोग बहुत अ जाएंगे वह ठीक चल रहा है उस पर कोई जो लोग जिनको लगता है कि चुटी वा तो निकल जाएं बैंककॉक वह एक एक तरीके का एक लेवल है जहां पर लोग बहुत खुछ हैं मोदीजी के सरकार के साहरे मिडल क्लास को देखिएगा मिडल क्लास के लिए ओल कदाम पूछें कि आपका आमदनी एक्चुली कितना बढ़ा है पिछले दस साल में आप अपना भी आपकल करके देखिए कितना बढ़ा है या कितना कम हुआ है और सबसे बड़ी बात जो कमजोड़ लोग है किसान दो पूर दे न्यू मिडल क्लास कि वहां पर मैं समस्ताओं के ज चुनाओ अभियान भी नहीं करना चाहिए तब आप कहें यहां से वहां जा रहे हैं प्रचार करने के लिए इसलिए लोग घबडते हैं क्योंकि देखिए अंत में भारत बड़ा देश है यहां कि समस्याएं बहुत ही पेचीदा है और उसका उसका उनका क्या निर्णे होग इस पर कोई कोई भी एक तरीके से जो कहते हैं ना उतना कॉंफिडेंस से आत्मी विश्वास के साथ यह नहीं कह सकता है कि उसका नतीज़े अंजाम क्या होगा संजे जी थोड़ी आदर्शवादी बात लग रही है जो आप कह रहे हैं प्रैक्टिकल व्यहवारिक्ता उसमें थोड़ी कम है आदर्श थोड़ा ज़ादा है उसकी वजह मैं बता रहा हूं कि थोड़े से आकड़े दूँगा आप तो आकड़ों के माहिरी हैं 2009 के चुनाओं में जब UPA ने सरकार बनाई थी कॉंग्रेस पार्टी को लोगसभा चुनाओं में वोट मिला था तकरीवन 12 करोड और बीजेपी को मिला था तकरीवन 8 करोड 2014 में बीजेपी ने सरकार बनाई कॉंग्रेस पार्टी का वोट 12 करोड से 11 करोड और बीजेपी का वोट 8 करोड से 17 करोड 2019 में बीजेपी ने सरकार बनाई कॉंग्रेस पार्टी का वोट वही 11 करोड और बीजेपी 17 करोड से 23 करोड इसमें ज्यादा तर हिस्सा युवा वोटर का है हर साल हमारे देश में 57 करोड नया वोटर जुड़ता है वो हर बार जुड़ता है और ऐसा लगता है कि वो बीजेपी के पास चला जाता है वो सब 18 साल के युवा होते हैं आप कहरें कि आपको युवाओं से बहुत उम्मीद है जाहिर तोर पे हम सब को है तो बीजेपी ऐसी कौन सी मुगली घुटी उन युवाओं को पिला रही है जिने वो धर्म की विसंगतियां नहीं दिखती है जिने वो दर्वाजों के पीछे चुपे हुए डर नहीं दिखते है जिने वो बिरोजगारी नहीं दिखती है मैं यही कहना चाहता हूं कि देखिए युवाओ ने कंग्रेस पार्टी इस बात को भूल गई कि इतिहास जो है लोग भूल जाते हैं गांधी नहरू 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 ने किस तरीके से आई आई टी आएम्स बनाएं मिस्स गांधी ने कैसे सच मुच उनका जो बैंक नैशनलिजेशन था जिसके अबारे में उसे में बहुत लोगों ने निंदा की लेकिन बाद में हमने देखा कि बहुत सही कदम था राजीव गां करते हैं अपने जिंदगी बनाने के लिए लेकिन आज मैं समझता हूँ कि भाचपा और मोदी जी ने जो भी वादे किया जो भी बड़े बड़े वादे किये उस पर वो मैं समझता हूँ की सही निकले नहीं देखें काला धन इस देश से गया नहीं यहां पर तो आप इलेक उसमें लग 42% लोगों को पास नोखरी नहीं है लेकिन लोगों पर लोगों को यह बताया जाता है कि देखे नहीं आप जो भी कर रहे हैं आप सेल्फ इंप्लोइड बन जाए आपको मुद्रा लोन मिल जाएगा कितनों को मिला है कितने लोग खुद अपने पैर पर खड़े है सच कही है तो नहीं हो रहा है मैं समझता हूँ कि मोदी जी और भाजपा कहां सफल हुए हैं कि उन्होंने लोगों को एक तरीके से हमेशा कोई नो कोई कहानी सुनाया है जो लोगों को सुनने में अच्छा लगता है एक तो है कि हम पहली बार देश जब हम बाहर जाते तो हम हमारा इज़त लोग जा드송 करते हैं मैं तो काफी साल से कथे हों कभी भी मुझे है ऐसा नहीं लगा कि कोई हमभारती है तो हमारे पासपोर्ट को देखे लोग कहें कि यार आप आ से आये हो भारत तो मैं समझता हूँ कि हमेशा से बहुत प्रगति की हम हमारा साइंस और टेकनोलीजी देखिएगा सिलिकॉन वैली में जितने लोग बैठे हुए हैं क्या अभी के इंजिनियर हैं ज्यादा मुझबूत दिखने लेगी समझ गया कि देखिए विकल्प यदि आप सही तरीके से अपना जो भी आपका सोच है नजरिया घोशना पत्र है या आपका जो भी सपना है भारत के लिए यदि आप सही तरीके से जनता को नहीं बताईएगा तो लोगों को लगए कि हम बद्दाओं कहा है करें जो है वही ठीक है चलने दीजिए आप समझ रहे हैं तो लोग यह कहेंगे कि हमारी पास नौकरी नहीं है लेकिन आपने क्या किया था तो एक जो कहते हैं पूरा डायलोग बदल जाता है तो मैं समझता हूं कि मोदी जी का जो प्रचार रहा है या भ बीच में जाके आपको और बातचीत करनी थी तो क्या एक कॉमिनिकेटर के तौर पे राहुल गांधी एक सफल नेता नहीं है क्योंकि राहुल गांधी ने एक यात्रा की दो हजार तेईस में बहुत कश्मीर से लेके कन्या कुमारी तक उन्होंने पैदल चलके नाप दिया यात्राओं का तो लंबा इतिहास है महात्मा गांधी से लेकर चंदर शेखर से लेकर आज के नेताओं में जगन मोहन रेड़ी तक तो अब फिर यात्रा कर रहे हैं और पूरव से पश्चिम तक का भारत नाप रहे हैं तो वो तो जिसे कहते हैं कि आप जमीन पर उतरिये ल बताना पड़ेगा मैं समझता हूं कि जो लोग राहो जी को सला दे रहे हैं उनको इस बात पर गौर करना चाहिए कि देखिए आपको जो पब्लिक सोच रही है देखिए आप अंतमी आवाम के बीच में क्यों जाते हैं ताकि आप उनके जो भी मुश्किलात हैं परिशानी उसको आप उसका समधान आप बताना चाहते हैं कि मैं यह करूँगा आपके लिए वो आपको संचिप में बताना पड़ेगा और आपको जो कहते हैं बिलकुल एक जजबे के साथ बताना पड़ेगा और दोहराना पड़ेगा एक बार नहीं दस बार मैं समझता हूं कि जो ए सही है नियत आपका सही है आप बोलना भी जो कह भी रहे वो भी सही है लेकिन जिस तरीके से आप इस बात को आगे करते हैं लोगों में लोग वो बास समझ नहीं पाते हैं कि आप सच मुझ कहना क्या चाहते हैं तो एक तरीके से देखिए आज कल सब के सामने वक्त कम है लोग यहां पर हम लोग मोबायल पर आधे गंटे कभी यहां कभी वहां देखे जिन्दगी तो इतने रफ्तार में बर रहा है सब के पास इतनी जिम्मопádरी है रहे हमारे पास वक्त कम है तो आपको छोटे वक्त में बताना परेगा कि मैं कहना क्या चाहता हूं आई मैं आपके साथ पूरी तरीके से इतिफाख रहता हूँ जो कमणजोरी है कांग्रस पार्टि में कि हमारा जो communication रहा है वो कभी भी जितना होना चाहिए और जिस तरीके का होना चाहिए उसमें कमी हुई है और नेता के पास मैं समझता हूं कि कुईसी भी नेता के पास जब आप नेता बन जाते हैं तो freedom of expression आपका चला जाता है जानते हैं क्यूं क्यों कि आप नेता जब बन गए तो जब भी आप camera के सामने आप हमेशा camera के सामने ही रह एगा और camera के सामने आपको जो भी कहिएगा आपको सोच समझ के कहना पड़ेंग लेकिन वो आपको पास प्लbuilding वेक्तों माधियम भी है अपके सामने तो वो एक आजहार भी है एक उब करण भी है आप यहिंदी ऊसका लेकर मुझे लगता है कि कभी-कभी उनको जब भाशन देते हैं तो थोड़ा एक उसमें जो कहते हैं कि थोड़ा फाइन पॉइंट्स को ट्यूनिंग एदी सही कर लें तो वो मीलो दूर जाएगा और जो उनका उदेश है उसमें वो सफल हो जाएगा इंडिया गटबंदन को आप कैसे देखते हैं नौदस महीने पहले बड़ी उम्मीदों के साथ इंडिया गटबंदन का गठन शुरू हुआ और ये लगा कि 2024 का चुनाव आते आते एक मजबूत विपक्ष सामोहिक तौर पर बीजेपी आ एंडिये के खिलाब खड़ा होगा अब चुनाव चुकी बस अब तो उल्टी गिंती चल रही है आप कहां देखते हैं इंडिया गटबंदन को एंडिये के मुकाबले चुनोती है कठीन मुकाबला है परंतु जैसे लोग कहते हैं कि राजनीती में एक हफ़ता भी बहुत लंबा होता है मुझे लगता है कि कम स तीन महने सब्टेंबर और दिसंबर की बीच में जब यह कॉंग्रेस पार्टी राजी को चुनाओं में काफी ज्यादा करके वक्त उसी में गुजर गया कि हम चाथिसगर राजस्तान और मद्रप्रदेश को चुनाओं में हमारा ज्यादाओ वग जाएगा वो तीन महने का जह बिल्कुल बरबाद हो गया वो नहीं होना चाहिए था देखिए आपको पॉलिटिक्स में मल्टी टास्क करना पड़ेगा क्योंकि हम लोग स्टेट असेंबली इलेक्शन से फोकस्त हैं इसका मतलब यह नहीं है कि इंडिया अलाइंस के बारे में इतना काम करना था सीड दिस्टिबूशन करना था आपको एक नया एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाना था आपको एक तरीके से सब नेताओं को एक साथ लाके सोचना था कि कैसे हम भाचपा का भाचपा के जूभी सोचे उसके विरूत हमारा क्या हमारे तरब से क्या हमारा नजरिया होगा वो ती कि वो तीन महिने जो कॉंग्रेस पार्टी ने गवाएं कॉंग्रेस पार्टी को जो नेथ्रिवित दिखाना चाहिए था इंडिया लाइंस के महाग गडगंदन के लिए वहां पर कॉंग्रेस पार्टी विफल रही है एक सवाल औरसल की कॉंग्रेस कारेकरताओं की बहुत मांग है, मीडिया सरकल में बहुत कयास हैं, राहुल गांदी को अमेठी से और प्रियंका गांदी को राइबरेली से चुनाव लड़ना चाहिए आपके हिसाब से? बिलकुल, मैं समस्ता हूँ कि मैं राइबरेली अमेठी दोनों गया हूँ काफी बार, आप चुनाव हार गए हैं पिछली बार हाट जीत होता रहता है, हालात बदलते हैं, पिछली बार आप हार गए हैं क्योंकि अमेठी के लोगों ने कहा कि शायद उनकी उम्मिदों पर दो हजार चौबिस में अमेठी की जनता जो भाजपा के जो कैंडिडेट हैं सुरीती इरानी जी पर होगा, उन्होंने क्या वादा किया क्या किया, लेकिन हार जीत हारने से किसी को डरना नहीं चाहिए, मैं समझता हो कि राजनीती में हार जीत होती रहेगी, देखे हमेशा क कोई जीता नहीं है, हमेशा कोई हारता नहीं है, यह वही भाजपा है, जो दो सीट पर थी 1984 में, यह वही कॉंग्रेस है, जो 414 सीट पर थी और आज बावन पर है, लेकिन यह बदल जाता है, मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूं कि जब आप राजनीती में हैं, तो आपका काम ह कि हर रोज, हर मुद्या जो आम आदमी पर उसका असर होता है, जो प्रभाव होता है, उसके लिए आप खरे हो ये और लड़िये, और मैं आपको बता रहा हूं कि जनता जनार्धन जो है न वो सिर्फ एक बयान नहीं है, जनता बहुत समझदार है, जनता समझती है, जनता ज कि दिल में ऐसा नहीं है कि कोई खराब हो गया तो हमेशा के लिए खराब हो गया, यदि वो होता तो कॉंग्रेस पार्टी की भी हारती ही नहीं, या भाजपा क्यों राज सरकार में इतने चुनाओं में हारती है, तो मैं समझता हो कि देखे, अंत में आत्म विश्वास, अब भी आपने कहा कि कॉंग्रेस वापसी कर सकती है, आपने कल एक चैनल में डिवेट के दौरान भी कहा था कि अमेठी में एक बार अगर राहूल गांधी आर गया तो इसका मतलब यह नहीं है कि दुबारा जीत नहीं सकते, सिर्फ अमेठी की अगर बात करें तो वहाँ ज इस तर पर तो बता दिया कि कॉंग्रेस पार्टी को देश में जीतने के लिए क्या बदलाव करने चाहिए, लेकिन राहूल गांधी को अगर अमेठी दोबारा रिकलेम करना है तो उसके लिए क्या करना हुगा? मैं समझता हूँ कि राहूल गांधी जी तो अमेठी से तीन बार जीत चुके थें, तो मैं यही समझता हूँ कि वहाँ पर उनका एक बहुत ही गहरा रिष्टा है, पारिवारिक रिष्टा भी है, और मैं जब उनको वहाँ देखा तो वो बिलकुल दिल पूरे लगन के साथ वो लोगों के साथ मिलते थे और बहुत प्यार है राहूल गांधी के लिए वहाँ पर देखे मैं यह भी जानता हूँ कि अमेठी के धेर सारी लोग जो कॉंग्रेस पार्टी के समर्तक हैं, उनका दिल तूट गया जब कॉंग्रेस पार्टी वहाँ पर अमेठी में हारी, त लेकिन मेरा भी यह वादा है कि जो काम मैं शायद शुरू किया और खतम नहीं कर पाया, मैं इस बार जरूर कोशिश करूंगा कि मैं यह कर पाओ, और यह वादा करें लोगों से, कि चाहे मेरा जिम्मेदारी राष्ट्रिय पूरे देश का हो, क्योंकि राहूल गांधी को त परिशानिया है, आपकी जो भी कठिनाया है, उसका भी सूजन मुझे ही ढूड़ना है आपके लिए, तो आप लोगों को सच्चाई के साथ कहें, देखें सच्चाई के साथ पेशाना बहुत जुरूरी है, मैं आपके सामने, आज आप देखीगा तो कॉंग्रेस पार्टी क खामिया, राहुल गादी की कमजूरिया के बारे मैंने चर्चा किया है, मुझे कोई डर नहीं है कि कोई कॉंग्रेस पार्टी का कोई नेता देखेगा, बोलेगा है, संजे आपने ये क्यों कहा, अपने दान मंत्री ने तो खुले मंच से बोला था जब तीन कानून वापस आपने देखा, देखे, देखे, मानना चाहिए, जिके नेता लोगों का सबसे बड़ा जो एक भरम होता है, कि हम यदि जनता के सामने जाके बोले के हम से गलती हुई, तो वो समझेंगे कि यार ये तो कमजोर आदमी है, ये तो गलती किया, अंत में आप देखेगा कि चाहे संजे जी, एक और सवाल है मेरा, आपने जब सरकार के काम पर बात की, तो आपने ये भी कहा कि जनता की इंकम किस तरह से बड़ी है, ये भी देखना चाहिए, लेकिन अगर आज कल की बात करें, जो एकॉनमी को लेकर आँकले आ रहे हैं, पिछले क्वाटर का डेटा आपने साथ सालों में दोजार पचीज से एकतीस के बीच में सिक्स पॉइंट सेवन की जी डेपी ग्रोथ रहेगी, और जो इंकम है, भारत के लोगों की जो इंकम है, वो निम्न मध्यम वर्ग से बढ़कर उच्च मध्यम वर्ग में आने वाली है, तो ये तो सरकार का काम ही होगा जिसके आधार पर ये जिंसियां ये कह रही है कि इतनी ग्रोथ एक्सपेक्टेड है, भारत दुनिया की सबसे तेज बढ़ने वाली अर्थवयस्था रहेगी, अभी भी पांच बड़ी अर्थवयस्थाओं में शामिल है, तो जो बाते आप कह रहे हैं, उसका आधार क्या ह देखे, यदि सरकार के पर चार पर जाएएगा तो देश में गरीबी ही नहीं है, मोदी जी के सरकार तो कहती है कि यहां गरीबी ही नहीं है, पांच परसंट लोग गरीब हैं, यदि सरकार से पूछेगा, तो मैं तो कहता हूँ कि इन आंकरों को कोभी में चुनोती देने व है आपका वह सिर्फ छे परसंट से एक परसंट कमी है 5.9 परसंट है यूपीए के वक्त में 7.8 परसंट था मोदी जी प्रधान मंत्री बने यूपीए का ग्रोफ तरह जो आज से भी उपर है लेकिन वह सिक्स पॉइंट फोर के लिए आप लोगों ने यूपीए को हरा दिया प्रचार और प्रपागेंडा बहुत ही एहम है राजनीती में दूसरी बात हम किसने वादा किया था किसानों से 2017 में कि आपकी आमदली दुग नहीं हो जाएगे 2022 से आप जोड़ सकते हैं तब किसी से झूट बोल सकते हैं आपने कहा था दो करोड नौकरी आएगी क्यों बोला था दो करोड नौकरी दो करोड नौकरी लाना डॉन के शब्दों में मुश्किली नहीं नामुलकिन है आपने फिर डॉन बनने की कोशिच की क्यों बने आप लेकिन आपने लोगों को एक तरीके से आप सपनों का सदागर बन गया यह राजनीता का काम नहीं है आपको जिम्यदारी के साथ पेशना होगा तीसरी बात देखिए अंत में अंत में जीडीपी ग्रोथ मतलब क्या जीडीपी ग्रोथ मतलब हो सकता है कि पांच बड़े उद्योगपती का कंपनी बड़ा हो जाए जीडीपी बढ़ जीडीपी नहीं आप पर कैपिटा इंकम को देखिए उसके बारे में प्रधानमत्री एक शब्त नहीं बोलेंगे क्योंकि पर कैपिटा इंकम में भारत का रैंकिंग 140 है आप हुमन डेवलप्मेंट इंडेक्स को देखिए जहां पर शिक्षा और स्वास्त को लेके यह कैसे आप देखेगा कि हमारे देश में शिक्षा शुडबी फ्री अर्विंद केजरिवाल आम आदमी पार्टी के जितने लोग उनके निंदा कर लें लेकिन मैं उनकी प्रशंसा करता हूं कि उन्होंने कोशिश की क्या आपका आमदनी जो भी हो मैं आपके लिए फ्री क गोंगा क्या यह एशर्था क्यूंकि यह इसेंचल आप समझ रहे हैं देखिए अंत में जो आंकरी आपने बताएं मैं भी भारतियों में चाहता हूं कि भारत अच्छा करें जाहें मोदी जी प्रदान मंत्री रहा है या कोई भी प्रदान मंत्री रहा है लेकिन इन्होंने जो किया है इन्होंने आंकुरों के साथ भी थोड़ा एक फुटबॉल खेला है एक कहीं गोल मार दिया जब जहां भी मनों वहीं गोल मार दिया अब इलेक्शन आ रहा है तो जीडीपी 8% हो गया अब मैं आज एकॉनमिस्ट आइविल टेल यू कि आप देखेंगे तो नेट ट अब समझने में क्या बोड़ना हो तो आंकरों को तो ऐसी बढ़ना जाता है यश्वन सिना जो वित्मंत्री थे वाचपी जी के सरकार में उन्हों तो सार्विनिक तरीके से कहा कि मोदी जी का जीडीपी 2% बढ़ गया अब यह मैं समझता हो कि आम आदमी का आप इज़त करे यह कहा है भूल जाते हैं कि मैं एकोनॉमिक्स का स्टूडेंट हो लिकान सब पढ़ता है अकबार सब लोग यह भी पढ़ते हैं कि विपक्षी दलू ने कहा है कि आंकरे सही नहीं है अब इक सेरकार के पास देखे मशिनरी होता है सोशिल मीडिया है अब प्रधान मंतरी जो नहीं है मैं आपको बताना चाहूंगा कि आज इस कमरे में जो भी आप सब लोग हम में से कोई एक आदमी कोई एक महिला को भी हम लोग में से कोई एक नौजवान बन जाए प्रधान मंतरी भारत फिफ्ट लार्जेस्ट एकॉनिमी बन के रहेगा कोई रोक नहीं सकता है उस बहरत को 200 रन बनाने हैं cricket match जीतने के लिए 200 रं रोहिठ शर्मवा 50 रन बनाएं 400 हो गया शुबनम गिल 30 रन बनाएं 80 हो गया जैसवाल ने 20 रन बनाए 100 हो गया विराठ को लिने 60 रन बनाएं 130 हो गया उसके बाद 35 नन बनाए 1 95 हो गया अब आए बैटिंग करने के लिए जडेजा जी भारत dropping zero बनाने है में जीतने के लिए जडेजा ने मारत चखा भारत हो गया 201 अब जडेजा बोले की मैं यह में जडे में जटाया क्योंकि मैंने किया तो मैं समझते वाचपी जी के चार अच्छा काम किया था ऑनों ने बहूत ही अच्छा काम किया था एक secaran sma बदला था राजीव गंदे सब का योगदान रहा रहा है सब का योगदान रहा है इस्के मुझे जिस बात से आपती है वो यह है कि 10 साल में हम सब बन गए अब लोगوس को कैसे ख़़ीद रहे हैं वो में पाद कोई जवाब नहीं है हो सकता है मोदी जी को बहुत प्यार करते है आंक बंद करके लेकिन आंक बंद करके प्यार करना सही आपने कुछ दिन पहले कहा था कि कॉंग्रिस महात्मा गांधी के लिए लड़ती है और बीजेपी अडानी के लिए लड़ती है आपने अभी चर्चा के दौरान भी कई बार जिक्री किया कि कारोबारियों को लेकर जो मोधी सरकार का रवया रहा है वो आपको लगता है कि शा मैं बैंक में रहा हूं मैं कॉपरेट सेक्टर का भी हो और जो टैक्स रिलीफ जो उन्होंने दिया उससे हमारी कंपनी को भी फैदा हुआ लेकिन मैं आपको कहूंगा यह फैदा कॉपरेट सेक्टर को नहीं आना चाहिए था कॉपरेट सेक्टर के पास लोग है उनके पास है लेकिन अंत में corporate sector का भी जिम्मधारी है कि आप R&D करें आप खुद इंवेस्ट करें देखे सरकार का सरकार के पास जो भी पैसा है वो किसके तरफ जाना चाहिए नहे नौकरी करें के लिए गरीब के लिए किसान के लिए समझ गये मेडिल क्लास के लिए आपको उन पर गौर कीज़े अबीड जो है कुछ लोगों को बहुत बड़ा एडवांटेज हुआ है क्योंकि सरकार के पास स्पेक्ट्रम है लैंड है वाटर है फॉरिस्ट है धेर सारे कब्मेंट कॉंट्रैक्ट्स हैं आपने देखा यह टनल में क्या हुआ यहां पे दिल्ली में साथ सो करोड का टनल उसके बारे में कोई चर्चा कर रहा है इतने हाइवेज लोग कहते हैं इंफ्रस्ट्रक्चर बना है मैं तो अभी आपको कहूंगा आप दिल्ली में गुर्गाव में नौईडा में जहां भी आप चले जाए सब सब जो पुल या फ्लाइओवर यह 2014 के बा स्ट्रक्चर कॉंट्रेक्ट में बड़े बड़े अध्यूपति को फैदा हुआ है इसलिए इलेक्टोरल बॉंड को लेके आप देख रहें कैसे उसके बारे में सुचना बाहर नहीं आ रही है लेकिन मैं यह भी मानने के लिए तैयार हूं कि जो मोदी की मोदी जी के सरकार जो जी एसटी लाया था जो कॉंग्रिस पार्टी ने जिसका निर्मार और आर्किटेक्ट्चर लाया लेकिन मोदी जी की सरकार ने उसको लागू किया अच्छा काम है वह इंसल्विंसी और बैंकरप्सी कोड जो लाया जिसे कंपनी जो एक तरीके से जिनका कारोबार बरब कि भारत को इस दस साल में और आगे होना चाहिए था भारत को इस दस साल में और मजबूत होना चाहिए था भारत को इस दस साल में और मैं समझता हो कि जो वितरन होता है डिस्टिबूशन अव इंकम उसमें जो हमारे गरीब हैं उनको और अमीर होना चाहिए था मैं समझता ह तक लड़ना परे वह सही बात नहीं था कितनी लोगों को जाने भी गए तो मैं समझता हूं कि इस देश का भविश उज्वल है परंतु जिस तरीके का राजनीती हमारे देश में है इसको बदलना पड़ेगा और मैं समझता हूं कि कोई राजनीतिक दल को भी बदलना पड़े सरकार को भी बदलना पड़े तो क्यों नहीं? सरकार किस तरीके से मतलब ग्रोथ की बात कर सकती है जब कुपोर्शन जैसी समस्या को अभी तक नहीं खत्म किया जा सका है भारत से बिलकुर आप देखे ना कि भविश क्या बच्चों बच्चे ही ना बविश बनाएंगे उनके लिए क्या चाहिए एजूकेशन और हेल्थ अब आप रगवराम राजन जी तो बहुती बहुती जो कहते दिगज एक अर्थ शास्त्री है आप भारत के स्टंटेड वेस्टेड और मैल नरिष्ट का डेटा देखे 30-35 परसंट 32-19 परसंट जदी हमारे बच्चों को खाना नहीं मिलता है उनके स्वास्त या उनके शिक् होना चाहिए कि हम भविष्य बनाएं आप लोग युवा हैं आप से में प्रश्न पूछना चाहूंगा कितने नेता हैं हमारे देश में जो क्लाइमेट चिंज के बारे में बात करते हैं हर राजनेता सिर्फ वन एलेक्शन साइकल तो अनौदर इलेक्शन पांत साल के लिए लड़ता है क्लाइमेट चेंज चैलेंज फर फ्यूचर कोई कोई बात नहीं कर रहा है मेंटल इल्नेस इस बिग चैलेंज फर यंग जनेरेशन कौन बात करता है इसलिए मैं कहता हूं कि आप लोग जरा इन विशोप और गौर कीजिए क्योंकि यदि आप ऐसे प्रशन पूछेंगे तो आपको वही नेता मिलेगा जो आप डिजर्व करते हैं मेरे एक सहयोगी है और यहां काम करते हैं उनका नाम है केशव उन्होंने एक सवाल मैसेज किया है 나와 की outreach से जुड़ा हुआ इस देशका और चिंधिय। और आप भी और रिख आरहारा यह भी कार्थ विचार धारका आद्म हूं जब मैं मैंने कुछ प्रश्न पूछे थे Congress Party से कुछ लोग नाखुष हो गए मुझे निलंबित कर दिया लेकिन मैं मेरा पुरा विश्वास है कि भारत का सविधान जो है इसको बोलने भी आज को लोग हिच किजा जाते हैं बट वियर अप्राउड से किलर कंट्री इस लिबरल कंट्री प्रगतिशील देश है प्रोग्रेसिव का इस ब्यूटिफुल कंट्री मुझे लगता है कि भारत का सविधान और लोकतंत्र कॉंग्रेस पार्टी के चार साल में और नग मैं कभी जाओंगा मैं भारत का शायद एक ही एक नेता हूं जिसने अपने पार्टी को नहीं छोड़ा अपने जबीर को नहीं बेचा अपने आंतरात्मा को सुना और कहा कि देखिए अंत में जब मैं लड़ता हूं तो मैं पार्टी के लिए लड़ता ह के साथ हो मैंने किसी को कहा था किसी शो में कि जब कॉंग्रेस के पार्टी के लोग जाते हैं भाजपा में मतलब वही है जो आदमी एक दिन डालाई लामा को प्रात्रा करें और गले दिन डॉनल्ड ट्रम्प का प्रात्रा करें यह तो बहुत ही अलग एक स्विच हो गया तो म क्या वही आपकी जिंदगी का लक्ष है क्या देखे मैं अपने आपको बहुत प्रिविलेज समझता हूं कि मैं इंग्लिश मीडियम स्कूल एक कॉन्वेंट स्कूल में मैं पढ़ा मैंने एंबिय किया एक भारत के सबसे नामी एंबिय इंस्चूट से मैं बंबै में रहता ह मेरे पास घर है मेरे पास गारी है मेरे पास प्राइविट क्लब की मेंबर्शिप है तो मैंने आप आपको यही पूछा कि what do I do with this privilege मैं बहुत प्रिविलिज्ट हूँ actually मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि मेरे पास यह सब है मैंने कहा कि मेरे पास तजूर्बा है मेरे पास इतना मैंने जिंदगी में पा लिया है तो इसके साथ मैं करू क्या I have to give back that's why I am in politics I believe you should not be in politics if you don't have to give back to mera kya swarth hai mera yee swarth hai ki mai yadhi bharat ke soch me nazariya bharat ke prajatant ke liye is ke pragyeti ke liye kuchh bhi kar sakun to my aapne aap ko samjho ga ki maine acha kama ki a and that is the reason why I'm here I'm here to give back I'm not here to take anything from politics Sanjay ji aap poori overall bachigat ka joh ek result nikal ke saamne ya raha ki kae na kae joh rahul gandhi ke joh raanidhi ke joh raanidhi kare abhi tak aapne jitni bhi ah cheeja rakhine sámne congress ko leke aur rahul gandhi ke study jihi ku leke to kae na kae na aisa naza nazar a raha ea aapke vicharoham se ki rahul gandhi ke joh raanidhi kare joh raanidhi kare joh bhi hen वो सायद सही नहीं है या उनकी तरफ से दी जाने वाली सलाहें ऐसी नहीं है जो ग्राउंड तक राहूल गांदी को आम आदमी के दिल तक कनेट कर दे जैसा कि मोधी जी कर पाते हैं कि मसमाजते हूं कि नियत सबका सही है सफल होने में में शायद वक्त लगा है कि जो भी है जो भी है या जो भी तया करें एक बात मत भूलीगा कि हमारे यहां जैसे हालात रहें संस्थाएं कमजोर हो चुकी है अभी देखें कि कितने लोग आम आदमी पार्टी के कितने वरिष नेता जेल में है और बाकी 95 परसेंट जो है पूरे विपक्षी नेता हो पर ही निशाना लगा जाता है आप लोग तो बहुत ही आजादी से काम करें लेकिन बहुत बिग मीडि करना ओपोजिशन के लिए काफी मुश्किल होता है असान नहीं है देखिए सरकार के लिए असान है ओपोजिशन के लिए बहुत मुश्किल होता है तो मैं समझता हूं कि नाकारात्मक हालात के बावजूद ऐसा बात नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी ने धेर राजियों में सफलता नहीं पाई हिमाचर में जीता करनाटका में जीता और तेलेगाना में भी जीता है परन्तु इस बात को मैं स्पिकार करूंगा कि जिस जल्दबाजी के साथ आपको बदलना चाहिए या जिस उर्जे के साथ आपको लड़ना चाहिए या अपने ही लोगों में होसला उनको रोखना चाहिए इन सब चीजों में कॉंग्रिस और अच्छा कर सकती थी उसमें कोई दो रही है यहां देखने में ऐसा आ रहा है कि मोदी जी तो अच्छी तरीके से लोगों को टच कर पा रहे हैं मतलब वो यह कह देते हैं कि काम करना इस पार घर जाओ तो प्रितिक ब अंधि की साथ वो इमोशनली कनेक्ट नहीं हो पा रही है क्या मनना आपको आई अग्री विद्यू हंडिट परसेंट मैं आपके साथ पूरी तरीके से सहमत हूं क्योंकि मैं मेरा भी यही विश्वास है कि देखे आदमी लॉजिक का क्रीचर नहीं होता आदमी इमोशन का क् तो अंत में वो आपके दिल को छूने वाला युदि अंत हो तो वही आप याद करके रखिएगा है कि नहीं मैं समझता हूं कि कॉंग्रेस पार्टी और राहु जी की यह कमजोरी रही कि आप लॉजिक पर और फैक्ट को बोलिए वह भी सही है आप लॉजिक और फैक्स बोल कुछ हुए मैंने कहा था कॉंग्रेस पार्टी को आप यह मत जाके बोलिए कि यहां पर अनिम्प्लॉइमेंट में यह 45 साल का सबसे खराब यह आंक्रे हैं आप यह जाके बोलिए युवाओं को कि आपका जो भविश्य है आपकी जो सपने है वह अंधकार में डूब रहे ह वह ज्यादा चूता है बलकि यह कहना कि आंकरे जो बता रहे हैं कि वह 45 साल के खिर्तेमान है बेरोजगारी का इसलिए बोलने का आपने बिल्कुल सही का युविट दे नेल ऑन दे हैड़ दे कॉंग्रेस पार्टी नीज सू स्पीक विध ग्रेटर इमोश्य इमोश्य है कि इसे फिजूल खर्ची बताता है लेकिन आपको क्या लगता है कि एक मंदिर में इतनी ताकत है कि वह देश की अर्थ व्यवस्था को बदल सके कि आस्ता बहुत बड़ी चीज है उच्छतम नायले का फैसला है मैं समझता हो कि एक तरीके से दिखेगा तो भगवान राम जैसे हम लोग सब कहते हैं भगवान राम तो सब नागरिक के हैं और यह मैं समझता हो कि यदि कल अयोधिया में ज्यादा टूरिस्ट आए अच्छी बात है मैं नहीं समझता कि देखिए अंत में जहां तक धर्म का बात है धर्म एक बहुत ही एक संगीन एक विशह है और बह जाजी घर में हर रोज हमारे मंदिर में ओम जे जगदिश्यरे हर रोज रात को हुआ करता था तो देखिए हम लोग सब धंड को मांते मेरा सिर्व एक ही चीज़ है धर्म को लेके राजनिती करन नहीं होना चाहिए बस तो यदि चाहे राम मंदिर हो या जो भी और धेर सार और यदि आप देखेंगे तो लोगों का अभिलाशा लोगों का जो भी सपना है धर्म को लेके उसका इज़त करना चाहिए मैं यही समझता हूं कि राजनिती करन नहीं होना चाहिए बस इस देश में धर्म को लेके मजभ को लेके नो सियासत अट और नी सर आपने मेरे सवा तो बुदिस टेंपल्स बहां जाते हैं वहां पर गौतम बुदा के धेर सारे स्टैचूस हैं और पीपल गों विजिट आप यदि चाइना जाएगा तो वहां पर आप धेर सारे चाइनीज हिस्ट्री में जितने उनके महान जो नेता हैं उनके जगह उनके जो भी भगवान का लोग वहां प्रात्ना करते हैं वहर जगह टेंपल्स हो या जो भी हो पीपल गो टो विजिट देर इसमें कोई बड़ी बात नहीं है तो यदि यहां पर हमारे हाँ आज भी देखे की साउथ में या वेस्ट में नॉर्थ में जहां भी टेंपल्स हैं लोग जाते हैं आज़म दिधार कर रने वाल हो और या यूब आण फिर नौट देंगा विखे बाथ गया में अप गया में अप बुद्धिजम में जच टूर्ड बर में यू बूंन जब्हां तूरिस्ट आने चाहिए और वहां पर ने जादा नहीं हैं ज़ा आजेए वहां भी करना चाह लोग भी हैं पॉलिटिसमें बहुत अच्छे लोग पड़े लिखे लोग हैं आपके सामने एक PhD भी बैठा हुआ है मैं इतना ही कहूंगा कि देखिए कि आप जब तक मेंस्ट्री में नहीं आएगा तब तक जो हम लोग कहते हैं सिस्टम सिस्टम बदलना है तो आपको उसमें तो आपको आतमें विश्वास के साथ पूछना चाहिए कि आपके राज़ितिक दल में जाओं और मुझे कुछ कहना है तो क्या मैं पूछ सकता हूं क्या मैं अपने प्रेजिनेंट से प्रश्ण पूछ सकता हूं या उनसे मिलना भी बहुत मुश्किल हो जाएगा that's wrong so you have to join a political party that encourages you to be free and fair and more important जहना पर आप आगे बढ़ सकें मेहनत से और आपके बारे में आपको लोग इज़त करें आपके साथ इदी कोई सेंबत नहों तो मतलब यह नहीं कि आप खड़ाब हो गया तो आपको ऐसे जगह में काम करना चाहिए which is free and fair like the place you're working in right now संजे जी राहूल गांदी के सामने जो है कहीं कुआ कहीं खाई वाली स्थिती ऐसी लग रही है जब राहूल गांदी चुनाव के समय में फिल्ड में नहीं होते तब या सवाल उठता हैंग वो फिल्ड में नहीं अब वो फिल्ड में और भी तका स्माल, प्र हाँ को से हैं इतने सारे अडिवाइस इतने सारे अड़्वाइजर्स इसी में फस गाएं क्या राहुल लिक्ति हमेश्चा एक डुबधा या कश्मकश होती है जी पी राजनेता के लिए कहां तक फैल्ड में रहें कहां तक दिल्ली में और क्योंकि चुनाओ का वक्त है तो बहुत लोगों ने कहा कि राउल गांदी जी को भारत जोड़ो नया यात्रा के बदले दिली में रहना चाहिए था लेकर आजकल के जबाने में आदमी मोबाइल पे रहता है धेर सारे काम हो जाते है ऐसा बात नहीं कर नहीं होता है तो मैं नहीं समझता कि उसे कोई रुकावट होता है काम होने पर लेकिन ये बात सही है कि राज आप इदी राजनीती में आएं तो तयार रहिए कि महनत बहुत करना पड़ता है पसीने बहुत निकलते हैं और क्योंकि इस गोल्ट फिश बोल आप हमेशा मीडिया के सामने रहते हैं और राहूर गांधी पर इसे लिए जादा प्रशनलों करते हैं बड़ आई डोंकि आपको आपको विदाई आपकी हुई थी उस समय शायद आपने कोई ट्वीट किया था जो सचिन पाइलेट पर हुए एक्शन के बाद था उस ट्वीट को लेकर कभी आपको कोई रहा और आपकी वापसी वापस क्यों नहीं हो पाई कि उनीस से चौबिस आगे उनीस वाले बहुत सारे लोग अपने अपने बटाइलिन वे वापस हा चुके हैं आप नहीं अभी तक गए हैं नो रिग्रेट से टॉर क्योंकि मैंने सच बोला था आप देखे कि कॉंग्रेस पार्ट अलग सा है और इसलिए मेरा एक अजीब गरीब हाला था है कि मैं कॉंग्रेस पार्टी के लिए लड़ता भी हूं मैं निलंबित भी हूं मुझे किसी और पार्टी में जाना भी नहीं है और मैं आपके लिए और सब के लिए लड़ूंगा मैं समझता हूं कि it is very odd that I am the exception because her politician should be like like me why should you leave a party सबको तो जो भी politics में उसको आपके लिए लड़ना है उसको अपने लिए अपने पादे के लिए नहीं लड़ना है तो यदि आज मैं exception हूं that is unfortunate I wish there are more people like me who stay in a party forever I am never leaving the Congress Party and I think the Congress Party मैं मैं मजग में कहा था Congress Party and I are in a very intimate live-in relationship we we are like we can't do with each other we can't do without each other आपका experience मंजपर कैसा रहा यह आप जरूर बताएं oh it's been fantastic सबसे पहले तो मैं आपको दनिवाद देना चाहूंगा बिक थांक यू फॉर बीइंग वड़र्फुल ओर्डियंस आप लोगोंने बहुत ही मैं समझता हूं की बहुत सही प्रश्ण पूछे और ऐसे प्रश्न जो उचित हैं सबके लिए आपने अपने बारे में नहीं पूछा आपने देश के बारे में पूछा और मैं समझता कि देखे सबसे बड़ा जो हमारे सामने इस देश में हम रहते हैं ये हमारी खुशनशी भी है बहुत ही महान देश है इस देश में जब गांधी जी के बारे में आप जाइए कहीं भी जाइए गांधी जी का आपको वहां statue मिलेगा कहीं भी आप जाहिए किसी भी देश में हम हम हमें इतना गर्व होना चाहिए मुझे याद है मेरी politics में कैसी चुरूई यह अंत में बताना चाहूंगा मैं फर्गुस्टन कॉलेज में था और मेरे ही campus में Gandhi film की shooting हो रही थी और मैं पहली बार जब मैं I was a student of Ferguson College Puna और में गया shooting में Richard Attenborough का फिल्म था Gandhi इड़ एट ओसकर्स और मैं वहाँ पर गांधी को पहली बार देखा इन देखा इन देखा इन देखा इन फेस बैं किंग्सली who won the best actor award and I said I'm so lucky to live in this great country कि यहाँ पर foreigners आया है उसे में foreigners आते थे तो हमको लगता था कि यह कौन है foreigners were coming to make a story in an Indian that won eight Oscar awards and everybody said from Barack Obama, Martin Luther King Jr., Nelson Mandela, सब लोगे ने कहा कि हमें प्रेधना मिला मात्मा गांधी से, तो आज हम सब लोगों को अपने, अपना सर जो कहते है न, सर बिलकुल गर्व के साथ इठा के कहना चाहिए हम ऐसे देश में रहते हैं जपर हमारे यहाँ ऐक समय एक नेता हुआ करते थे, एक प्रेधना हुआ क करते थे हैं, a spiritual soul of this country, Mahatma Gandhi. Thank you. बहुत बहुत धन्यवाद आप अपना बेश कर्मती समय लेकर आए और आपने इतना वक्त दिया, उसके लिए बहुत सारा धन्यवाद, Sanjay जी.